Good morning my dear students students पिछले वाली क्लास में मैंने आपको अंक की मात्रा से बने हुए शब्द रीड कराए थे। आज हम अंक की मात्रा से बने शब्दों से वाक्य रचना रीड करेंगे। ओके तो आप अपनी हिंदी बुक का पेज नंबर 61 ओपन कर लीजिए। ओके स्टूडेंट्स देखिए स्टूडेंट्स अनुस्वार। एक्चुअली क्या है बेटा? जो अंक की मात्रा होती है, इसको हम अनुस्वार भी बोलते हैं। ठीक है तो अनुस्वार के प्रयोग से बने शब्दों से वाक्य रचना मतलब अंक की मात्रा से बने हुए शब्दों से वाक्य रचना। यहाँ पर जो वाक्य दिए हुए हैं, आपको उनको मेरे साथ में रीड करना है। ज ज पे अंक की मात्रा कैसे पढ़ेंगे? जंग, गल, जंगल, माँ में एक ही मात्रा में। देखिए स्टूडेंट, अगर माँ में एक ही मात्रा होती तो हम उसे में बोलते, लेकिन माँ में एक ही मात्रा के साथ में अंक की बिंदी भी लगी हुई है तो हम कैसे बोलेंगे? में। मतलब आपको अंक की मात्रा का उच्चारण भी एक ही मात्रा के साथ में करना है। तो हम ऐसे रीड करेंगे, में। जंगल में माँ में ओ की मात्रा मोर मोर, ना में आ की मात्रा नाच, र, ह में ए की मात्रा हे, रहे, हा हा पे अ की मात्रा है और है पे बिंदी भी है तो हम पढ़ेंगे है। जंगल में मोर नाच रहे हैं मतलब ह में अ की मात्रा के संग जब अंक की बिंदी होगी तो हम सिर्फ़ है नहीं पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे? जंगल में मोर नाच रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे मोर नाच रहे हैं, इसलिए हमने हे की जगह है यूज़ किया है और है पे बिंदी लगी है, इसलिए हमने उसको है पढ़ा है। जंगल में मोर नाच रहे हैं। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है माँ। माँ में ओ की मात्रा मोर मोर, का में ए की मात्रा के, पा में अंक की मात्रा पंख पंख, सा में छोटे ओ की मात्रा सु और बिंदी भी इसी के ऊपर लगी है तो हम कैसे पढ़ेंगे? सुंदर सुंदर, ह पे अ की मात्रा और अंक की मात्रा है तो उसको साथ में पढ़ेंगे हैं। मोर के पंख सुंदर हैं। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है स, फ में एक की मात्रा फेद, सफ़ेद, ह पे अंक की मात्रा हंस हंस, उड़ उड़, र, ह में आ की मात्रा हा, रहा, ह पे अ की मात्रा है, सफ़ेद हंस उड़ रहा है। अगर है पे अंक की मात्रा होती है तो हम है पढ़ते हैं और नहीं तो सफ़ेद हंस उड़ रहा है। ओके नेक्स्ट है र, रा में अंक की मात्रा रंग रंग, बा में छोटी की मात्रा बी, रंग, ग पे बड़ी की मात्रा गी, बिरंगी, रा पे अंक की मात्रा है ना तो रंग ऐसे पढ़ेंगे, रंग बिरंगी।
ता में छोटी की मात्रा ती, त, ल में बड़ी की मात्रा ली, तितली। रंग बिरंगी तितली, का में ओ की मात्रा को, दा में ए की मात्रा दे, खा में ओ की मात्रा खो, देखो। रंग बिरंगी तितली को देखो। ओके, नेक्स्ट है आज आज, व स पे अंक की मात्रा संत, वसंत, प पे अंक की मात्रा पंच, म में बड़ी की मात्रा मी, पंचमी है। आज वसंत पंचमी है। ओके स्टूडेंट्स, तो आपको इसी तरीके से रीडिंग करनी है और अंक की मात्रा की प्रैक्टिस करनी है। अब आप अपना नेक्स्ट पेज ओपन कर लीजिए 62। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? स, सा पे अंक की मात्रा सन, द में बड़ी की मात्रा दी, प, संदीप, प, त पे अंक की मात्रा तंग, पतंग, उड़ा रहा है, संदीप पतंग उड़ा रहा है। तो स्टूडेंट्स, आपको समझ में आया कैसे पढ़ना है? इसी तरीके से आपको ये रीडिंग करनी है और इसका वीडियो बनाकर ग्रुप में सेंड करना है। ओके स्टूडेंट्स, अब हम अंक की मात्रा का अभ्यास वर्क करेंगे बुक में। आप अपनी बुक का पेज नंबर 63 ओपन कर लीजिए। ओके ओके स्टूडेंट, सबसे पहले हम यहाँ सी डब्ल्यू मेंशन करेंगे and date. What is the date today? Today's date is 23rd of January 2021। Okay students, चित्र को पहचान कर उनके नीचे नाम लिखिए। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ पे जो चित्र दिया हुआ है आपको उसका नाम लिखना है यहाँ पर। ओके स्टूडेंट्स, सबसे पहले किसकी पिक्चर दी हुई है? यस, पंख। पंख तो हम कैसे लिखेंगे? प, प पे अंक की मात्रा पंख, ख, पंख। ओके स्टूडेंट्स, आपको यहाँ पर स्लीपिंग लाइन भी खींचनी है। ओके, नेक्स्ट पिक्चर किसकी है? यस, शंख। कैसे लिखेंगे? श, श पे अंक की मात्रा शंख, ख, क्या बना? शंख। आप देख रहे हैं ना, अंक की मात्रा जहां बोल रही है हम वहीं लगाएंगे। श पे बोल रही है इसलिए हम श पे लगाएंगे, शंख, शंख। ओके, नेक्स्ट है, किसकी पिक्चर है ये? यस, हंस। कैसे लिखेंगे? ह, ह पे अंक की मात्रा हंस, हंस। देखिए स्टूडेंट, अगर हम अंक की मात्रा नहीं लगाते तो हम इसे कैसे पढ़ेंगे? ह स, हस। तो रॉन्ग हो रहा है ना, तो इस अंक की मात्रा का भी बहुत महत्व है, इससे प्रॉपर शब्द सही बनता है और हम उसको पिक्चर देखकर जैसे पढ़ रहे हैं उस हिसाब से ही हमको यहाँ पर लगानी है बिंदी। हंस, हंस। ओके, नेक्स्ट है, किसकी पिक्चर है ये? अंगूर। कैसे लिखेंगे? अ, अ पे अंक की मात्रा, या हम सीधे से अंग भी पढ़ सकते हैं। अंग, ग में बड़े ओ की मात्रा, गु र, क्या बना? अंगूर। स्टूडेंट्स, आपको स्लीपिंग लाइन जरूर खींचनी है। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट पिक्चर किसकी है? यस, बंदर।
कैसे लिखेंगे? ब, बन, ब पे बोल रही है ना मात्रा तो हम ब पे लगाएँगे। बन, द, र, बंदर। ओके स्टूडेंट्स, इसलिए अंक की मात्रा जब भी आपको लगानी है तो आपको पहले अच्छे से शब्द रीड करके देखना है कि अंक की मात्रा कहाँ बोल रही है। जैसे ये, ये किसकी पिक्चर है? यस, मंदिर। हम कैसे लिखेंगे? माँ। अगर हम माँ लिखते हैं, दा में छोटी की मात्रा दी र, तो मदिर हो जाएगा। तो हम, हमको क्या लिखना है यहाँ पर? मन, तो माँ पे अंक की मात्रा लगाएँगे। मन, द में छोटी की मात्रा दी र, क्या बना? मंदिर। ओके स्टूडेंट्स, नीचे लिखा हुआ है, नीचे लिखे शब्दों में उचित स्थान पर अनुस्वार लगाकर, अनुस्वार मतलब अंक की मात्रा को अनुस्वार बोलते हैं ना, इसीलिए अंक की मात्रा लगाकर पुनः लिखिए। जैसे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? घ, घ टा, तो घटा लिखा हुआ है। अब अंक की मात्रा अगर हम टा पे लगाते तो हम पढ़ेंगे ग, घ, टा, तो घ टा गलत हो रहा है ना, हमें क्या पढ़ना है? घंटा। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है? झड़ा। तो अगर हम झ पे बिंदी लगाते तो हम इसे कैसे रीड करेंगे? झ, झन, ड में आ की मात्रा डा, झंडा। ओके, देखिए स्टूडेंट, ये क्या लिखा हुआ है? सतरा। अगर आप त पे अंक की मात्रा लगाते तो आप इसे कैसे रीड करेंगे? स तन रा। रॉन्ग हो रहा है ना बेटा, और र पे तो आ की मात्रा लगी हुई है, तो हम अंक की मात्रा किस पे लगाएँगे? स पे। और कैसे रीड करेंगे? सन त रा, संतरा। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है ज जीर, जजीर। ओके स्टूडेंट, अगर हम ज जी रा लगाते हैं, रा पे लगाते हैं तो रॉन्ग हो रहा है ना, तो हम किस पे लगाएँगे? ज पे। और इसे रीड कैसे करेंगे? जंग जी र, जंजीर, जंजीर, जंजीर। एक्चुअली थोड़ा सा ये जो बिंदी होती है ना अंक की मात्रा की, ये आधे ना का साउंड करती है, है ना। जैसे क्या लिखा हुआ है, सा में छोटे की मात्रा सु र ग, सुरग। तो अगर हम ग पे लगाएँगे तो सु र ग गंग, तो वो रॉन्ग हो रहा है ना, तो हम काय पे लगाएँगे? र पे। और रीड कैसे करेंगे? स, सा में छोटे उ की मात्रा सु, रंग, रंग, सुरंग। ओके स्टूडेंट्स, थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, फिर आपको ये मात्रा अच्छे से आ जाएगी। ओके, माँ के नीचे ये जो लगा हुआ है ना, इसको आधा र बोलते हैं, मृदग, मृदक। और हम कहाँ पर बिंदी लगाएँगे? अंक की द पे। फिर हम इसे कैसे रीड करेंगे? म, म में र लगा हुआ है, मृ दंग, मृदंग। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है दगल। तो हम किस पर अंक की मात्रा लगाएँगे, जिससे ये क्या बन जाएगा? दंगल। दंग, द पे लग रही है ना अंक की मात्रा, दंग ग ल, दंगल। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है चचल। तो आप किस पे मात्रा लगाएँगे? पढ़कर देखिए। चंचल चंचल। तो च पे बोल रही है ना अंक की मात्रा? चं च ल, चंचल। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट है मगल। और आपको अंक की मात्रा लगानी है तो आप पहले से रीड करके देखेंगे। म पे लगाते तो मंगल मंगल। म ग पे लगाते तो म गंग ल, रॉन्ग हो रहा है ना। और अगर ला पे लगाते तो म ग लंग, वो भी गलत हो रहा है। तो हम म पर अंक की मात्रा लगाएँगे। म पे अंक की मात्रा मंग ग ल, क्या बना? मंगल। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है शकर। तो हम काय पे लगाएँगे अंक की मात्रा? शा पे। और कैसे रीड करेंगे? शंकर, शंकर। ओके, नेक्स्ट है अजीर। तो हम कहाँ पे लगाएँगे अंक की मात्रा? अ पे। अंजीर, अंजीर। ओके, नेक्स्ट और लास्ट देखते हैं मजन। तो हमें काय पे अंक की मात्रा लगानी होगी? म पे। फिर हम ऐसे कैसे रीड करेंगे? मन ज न, मंजन। ओके स्टूडेंट्स, तो आपको ये वर्क जो है वो नीट एंड क्लीन करना है और उसके बाद ग्रुप में सेंड करना है। Okay, have a good day, bye bye.